कॉंग्रेस का जो मेन बीमारी है ही है कि कोई एक बेक्ती जब बनेगा तो बनने के महीना दिन के अंदर से ही विरोध सुरू हो जाता है लेकि प्रस नहीं है कि जो लोग विरोध में रहते हैं उसमें से एक आदमी कोई हो जाए तो फिर उसका भी वी रोध बाकी बच जाएंगे तो करेंगे तो इसे कॉंग्रेस को उपर उठना होगा पनोर्मा ग्रुब जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आश्या नहा तो पुरो कांग्रेस जी नेता रामजेतन सिन्हा जी फिर पुराने घर में वापस आ गया है सदाकत आस्रम में उनके पार्टी के धक्ष भी कांग्रेस पार्टी के धक्ष भी है रामजेतन सिन्हा जी भी आप तो पुराने दिगज कांग्रेस जी नेता है क्यों पार्टी छोड़ी थी फिर क्यों आब चखे जाताता है गलती हो जाती है उसको तो गलती ही न कहा जाएगा अब उसको फिर आज सुधार लिये हौपस अपने घर में आ गए जो बहुत अच्छा रहेगा राहूल गांधी जी का पूरे देश में है और बिहार में भी तो परदेश कॉंग्रेस अध्याक्ष काफी परिश्रम कर रहे हैं तो यह जो काम करिंग उसमें हम लोग पूरे चमता और ताकत के साथ खड़े रहेंगे विहार परदेश में गुट ने के महिना दिन के अंदर से के विरोध सुरू हो जाता है कि जो लोग विरोध में रहते हैं उसमें फरक कांग्रेस बाखी हुई है कैसा लग रहा है ने ने देखिए ये तो लगातार कांग्रेस में नहीं भी थे तो कांग्रेस के बिचारधारा और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने में जो लोग भी इनसे मिलने जाते थे सबको कांग्रेस की बात करते रहे हैं तो कभी ऐसा नहीं है कि कांग्रे वक्तुल हैं हम लोग जिस कोलेज से पढ़े लिखें हम हों चाहे मदन मुहन जाजी हों समीर बाबू पटना विस्विद्याले में थे तो उस समय से जुड़ाव हम लोग का रहा है और और इनका मार्ग धर्शन लेके कॉंग्रेस को और हम लोग मजबूत करेंगे तो अब सुन रहेते प्रदेश अधक्ष को का रहा है कि राम जतन सिन्हा पुराने कांग्रेस ही है और जो कांग्रेस के नेता भी है जुआ नेता उस सब के गुरू भी है तो अब उनके कांग्रेस पार्टी में वापसिक से काफी उत्सा है और कांग्रेस पार्टी में के दफ्तर में देखिए करकरता और नेता पहुचे हुए हैं राम जतन सिन्हा के स्वागत के लिए